कि आत्म निर्बर भारत और आत्म निर्बर मध्यप्रदेश और आत्म निर्बर ग्वालियर इस विचाधारा के साथ हम लोग आगे चले इस ग्वालियर मेले के भव्यायुजन में उपस्तित ग्वालियर के समस्त मेरे मानुभव आपको इस सुन्दर शाम में चुक कर मेरा प इतिहासिक दिवस दुबारा अपना दस्तक ग्वालियर में कई साल बात दे रहा है। हमारा ग्वालियर का व्यापार मिला इस गालब रिप्षी की तपो भूमी समराट तानसेंड संगीत समराट की भूमी में मादमाराज प्रत्थम के द्वारा 1905 में स्ताफित किया गया था। और यह मेला केवल व्यापार का बेला नहीं है। यह मेला ऐसा एक फुलों का माला है जो केवल ग्वालियर चंबल संभाग का नहीं है। संपूर मद्यप्रदेश और आसपास के प्रदेशों की जंता को इस की संस्कृति इस शेत्र की सभ्यता इस शेत्र की कला है इस शेत्र की व्यापार की शमता इन सभी मुद्दों के साथ जोड़ कर वालियर का मेले का माला के रूप में विश्व भर में वालियर का मेला प्रकट होता है और आज उसी सोच के साथ जब तीन साल बाद करोना काल में हम लोग तीन साल इस मेले से वंचित रहें और आज जब तीन साल बाद इस मेला का दुबारा शुरुआत हो रहा है तो इस मेले में जहां एक तरफ प्रदेश की उन्नती दूसरे तरफ गौलियर का विकास और तीसरे तरफ हमारी संस्कृति और परंपरा का विश्लेशन इस मेले में होता है एक नई उमंग और एक नई उत्सा के साथ गौलियर का एक एक वासी उस दिन के लिए इंतजार करता है जिस दिन से इस मेले की तीवरता के शुरुआत हो और आप सब लोगों को उस दिवस पर मैं बधाई और शुकाम नाय आज के दिवस पर देना चाहता हूँ जैसे मैंने कहा कि 1905 में माराज प्रथम जो गौलियर के संस्थापक थे कि आधुने गौलियर के संस्थापक थे आज जितनी भी संस्थाएं गौलियर में शिक्षा की प्रणाली की संस्थाएं स्वास की प्रणाली की संस्थाएं अधोसं रचना की संस्थाएं जो भी प्रणाली है वो सब मादमाराज के समय में गौलियर में स्ताफित हुई थी पानी की योजना भी जिस शापुर जी पालन जी ने मुंबई की पानी की योजना की शुरुआत की थी उसी शापुर जी पालन जी को मादमाराज लेके आये थे गौलियर की पानी की योजना की शु अजय के लिए से शिपपुरी ग्वाइल से भिंड वाइल से शोपुर कर अंतिन छोर ग्वाइल स्टेट का तो आवा गमन की सुविदा शिक्षा की संस्ता है पहला मेडिकल कॉलेज जो बना था वो ग्वाइल में बना तो और मुझे इतियासकार कहते हैं कि जब हमारे गौलियर के पहले डॉक्टर को डिग्री दी गई थी उस समय में मादव माराज ने हातियों पर डॉक्टरों को बैठाकर पूरे गौलियर में गुमाया था क्योंकि पहले जीवन दायक गौलियर से डिग्री लेकर निकल रहे हैं तो ऐसे विराट सोच विचाद हरा के धनी मादव माराज ने गौलियर मेले की शुरुआत की और हम मेंसे ज्यादा लोगों को मालूम नहीं है लेकिन इस मेले की शुरुआत जब हुई थी जब इस प्रांगरण में नहीं हुई थी 1905 में सागरताल की प्रांगरण में शुरुआती और 1918 में सागरताल के प्रांगरण से लेकर इस 104 करोव एक सो चार एकर की भूमी में ने टाइम में वालियर मेला की शुरुआत मादमाराज के द्वारा की है पश्यू मेला के रूप में क्योंकि उस साल भयानक अकाल पड़ा हुआ था पूरे स्टेट अब पश्यू मेले के शुरुआत के आधार पर यह मेले की शुरुआत हुई ताकि किसान पूरे अंचल से वालियर स्टेट का हर किसान इस मेले में आप आए 1918 में इस प्रांगरण में आई उनकी जो दूर दर्शता थी 1922-23 में उन्होंने सोचा कि इसका भव्यकरण हमें करना हो गया और उसी मास्करण प्लैन के तहर जो आज भी आप और हम इस मेले के चबूत्रे देखते हैं जो दुकाने देखते हैं जो नालिया हम देखते हैं शोचालिया हम देखते हैं वो मादमाराज के समय में 1929 में स्तापित की गई थी उस मास्टर प्लैन के तहर तो यह भव्य रूप उनकी कलपना थी और मुझे इस बात की खुशी है कि 1984 में मेरे पूझ्य पिताजी ने उस समय में एक राज्यस्तर ट्रेट फैर अथॉरिटी के रूप में गवालियर की मेली की सापना की और दिल्ली के ट्रेट फैर अथॉरिटी के साथ जुडाव उन्हें ने गवालियर की मेले की संतोष थी कि दिल्ली के ट्रेट फैर का सैट्रिलाइट सेंटर वालियर बनना चाहिए और उसी सोच के साथ यह फसिलिटेशन सेंटर की सोच उन्हें रखी थी जो 2005 में इसका लोकारपन किया गया थी उसी के साथ 1996-97 में प्रादिकरण का दर्जा इस मेले को दिया गया और आज संतोष की बात है कि हमारा मेला का नामांकरण उनके स्मृति को चिरस्ताई बनाने के लिए रखा गया है मैं सरकार को अपने तरस से धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूँ हमारा मेला हर साल प्रगती के रास्ते पे चलता है पिछले बार जब मेले के आयोजिन हमने किया था मेरा ये अनुरोथ था कि एक नया किर्तिमान हमें स्थापित करना होगा अब पिछले बार तीन साल पहले जब मेला आयोजित किया गया था महेज जी यहां खड़े मेरे साथ साथ सो करोड उपय का किर्तिमान व्यवसाय के रूप में गौलियर मेला ने पून रूप से धारण किया मैं धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूं मुख्यमंत्री शिवराज सिंग्जी चौहां जी को गोविंद्राच्पूजी को कि हर साल जो मांग हम रोगते हैं कि पचास प्रतिशत की छूट दी जानी चाहिए आर्टियों की टैक्स पर उससे वृद्धी होती है और ये भी तत्य भी सब जनता के सबक्ष आ गई है कि जब टैक्स की छूट दिया जाता है रेविन्यू इतनी बढ़ जाती है कि जो कमी होती है उसकी भी भरपाई इसमेले के आधार पर हो जाती है हमारा सोच विचाधारा है कि आत्म निर्बर भारत और आत्म निर्बर मध्यप्रदेश और आत्म निर्बर गौलियर इस विचाधारा के साथ हम लोग आगे चलें और जो आज शेजवलकर जी ने इस मंच से कहा है कि गौलियर की शमता भी इस मेले में दिखनी चाहिए इस मेल कि ले का थीम इस वर्ष मुख्या आकर्शन हमारा आकर्षिक जूले हैं हमारे वन मेले हैं हमारे मारूती ऑवसुए मुझे विश्वास के गौलियर के वासी और चंबल के वासी सभी को इस बेले के लुफ लेने का मौका मिलेगा आप सब को मेरे तरब से बहुत-बहुत बधाई बहुत-बहुत शुब कामना है और नया किरतिमान इस मेले के आधार पर हम लोग स्तापित करें धन्यवाद जैहिंज जैवारत